नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको navi app से बाईस हज़ार रुपये का instant loan kaise lete hain कंप्लीट प्रोसेस बताने वाला हूं। उससे पहले मैं आपको बता दूं दोस्तों, navi app सबसे अच्छी ऐप है जहां पर आपको इंस्टेंटली loan मिलता है और साथ ही साथ यहां पर आपको ना तो प्रोसेसिंग फ़ीस देनी है और ना ही फोरक्लोजर चार्ज देना है। यानी कि अगर आप एक बार loan ले लेते हैं और समय से पहले अगर आप रीपेमेंट करना चाहते हैं तो आप समय से पहले रीपेमेंट कर सकते हैं, कोई भी एक्स्ट्रा पेनल्टी आप पर नहीं लगेगी। इसके साथ साथ यहाँ पर ब्याज भी सही रहता है और इसके साथ साथ यहाँ पर फालतू का खर्चा कुछ भी नहीं है। अगर आप यहाँ पर दस हज़ार रुपये भी loan के रूप में लेते हैं तो दस के दस हज़ार रुपये आपके बैंक अकाउंट में डिसबर्सल होते हैं। तो इस हिसाब से ये ऐप सबसे शानदार ऐप है। पर यहाँ पर सबसे बड़ी दिक्कत ये है कि यहाँ पर मैक्सिमम लोगों को loan नहीं मिल पाता है, क्योंकि जब भी आप loan के लिए जो है ट्राई करते हैं, अप्लाई करते हैं, आपका loan रिजेक्ट हो जाता है और उसके बाद सीधा तीन महीने के बाद की डेट आपको दी जाती है। तो ऐसे में आज मैं आपको एक ऐसा तरीका बताने वाला हूं जहां पर आप navi app से instant loan ले सकते हैं और loan लेने का सही तरीका क्या है, किस तरीके से loan लिया जाता है, कंप्लीट प्रोसेस बताने वाला हूं। उससे पहले मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं दोस्तों, यहां पर ऑलरेडी मैं पहले भी loan ले चुका हूं, जो कि मैंने इससे पहले भी सत्रह हज़ार रुपये का loan लिया था और आसानी से मिल गया था। तो अभी दोस्तों यहाँ पर आप देख लें, सबसे पहले मैं आपको दिखाने वाला हूँ, आप यहाँ पर Live Proof देख लें। इससे पहले दोस्तों मैंने यहाँ पर सत्रह हज़ार रुपये का loan लिया था। अभी यहाँ पर डिस्प्ले पे भी देख सकते हो और यहाँ पर आप देखेंगे दोस्तों जो सत्रह हज़ार रुपये का loan है यहाँ पर देख सकते हैं और इसके नीचे आपको देखने को मिलेगी प्रोसेसिंग फीस जो कि जीरो देखने को मिलेगी और loan का जो डिसबर्सल अमाउंट है वो भी सत्रह हज़ार रुपये देखने को मिला। तो यहाँ पर loan kaise lete hain, क्या यहाँ पर तरीका है loan लेने का, और मेरी ईएमआई देखेंगे दोस्तों तो तीन हज़ार आठ सौ देखने को मिलेगी। आठ दिसंबर दो हज़ार तेईस को मेरी जो दोस्तों ये ईएमआई है ये कंप्लीट हो चुकी है। और यहाँ पर आप देखेंगे मेरा बैंक अकाउंट नंबर देखने को मिलेगा, नाम देखने को मिल जाएगा और यहाँ पर मेरा जो है आईएफएससी कोड देखने को मिल जाएगा। पूरी डिटेल आपके सामने आ गई। अब यहाँ पर मैं आपको बताता हूँ दोस्तों loan के लिए अप्लाई कैसे करना है। अब देखो, इस ऐप पर आने के लिए सबसे पहले आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन कमेंट्स बॉक्स में एक लिंक मिलेगा। लिंक पर आप क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद आप सीधे प्ले स्टोर पर पहुंच जाएंगे, इस ऐप को इंस्टॉल कर लेंगे। ठीक है, ऐप इंस्टॉल होने के बाद दोस्तों आपको अपना मोबाइल नंबर डालना है, ओटीपी वगैरह आएगा, वो सब कुछ आप जानते हैं, वो सब कुछ कर लेंगे। ठीक है, अब उसके बाद दोस्तों आपको कुछ इस तरीके का इंटरफेस देखने को मिलता है जब आप यहाँ पर आते हैं। अब यहाँ पर क्या है दोस्तों, स्टार्टिंग में जब आप यहाँ पर आते हैं सबसे बड़ी गलती करते हैं, वो गलती ये है कि आते ही आप यहाँ पर दोस्तों कैश loan पर क्लिक करके loan लेने के लिए अप्लाई करते हैं। पर अगर आप डायरेक्ट यहाँ पर loan के लिए अप्लाई करोगे loan आपको नहीं मिलेगा, आपकी एप्लीकेशन कैंसिल हो जाएगी। और यहाँ पर मैं आपको Live Proof दिखाऊंगा बाईस हज़ार रुपये का instant loan लेकर अभी आपके सामने। यहाँ पर हमें किसी भी चीज़ पर दोस्तों अप्लाई नहीं करना है, क्योंकि navi app जो है दोस्तों ये सबसे पहले जो loan प्रोवाइड कराता है अपने निवेशकों को कराता है, अपने इन्वेस्टर को करता है। तो ऐसे में सबसे पहले आकर आपको यहाँ पर एक इन्वेस्टमेंट करना होगा, इस ऐप में इन्वेस्टर बनना होगा। अब यहाँ पर आपको मैक्सिमम बीस लाख रुपए तक का loan मिलता है, इसीलिए आप यहाँ पर छोटा सा जो अमाउंट है उसको इन्वेस्टमेंट कर दें। यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा डिजिटल गोल्ड, सबसे पहले आपको यहाँ पर आना है।
इस लोन को लेने के लिए मैंने भी यहाँ पर हज़ार रुपये का जब मैंने यहाँ पर लोन लिया था तो मैंने दोस्तों यहाँ पर एक सौ छियासठ रुपये का इन्वेस्टमेंट किया था, ठीक है। अभी आपको क्या करना है दोस्तों, नीचे आएंगे और नीचे आने के बाद यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा लाइव, और ये है दोस्तों डिजिटल गोल्ड। यहाँ पर आकर आपको सबसे पहले पचास रुपये का इन्वेस्टमेंट करना है। प्रोसीड टू बाय पर क्लिक करेंगे पचास रुपये डालकर। यहाँ पर अगर आप पचास रुपये यहाँ पर इन्वेस्टमेंट करते हैं तो इक्यावन रुपये पचास पैसे दोस्तों आपके खर्च होंगे, क्योंकि यहाँ पर तीन परसेंट का जीएसटी है जो कि डेढ़ रुपये बढ़ रहा है। यहाँ पर पे नाउ पर क्लिक करेंगे। पे नाउ पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपके मोबाइल में जो भी यूपीआई आईडी ऐप होंगे वो ऐप आपको इस तरीके से देखने को मिलेंगे। उन ऐप पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद पे पर क्लिक करेंगे। पे पर क्लिक करने के बाद आपके सामने जो भी आपने ऐप सेलेक्ट किया है वो ऐप ओपन हो जाएगा इस तरीके से। उसके बाद दोस्तों आप जो है यहाँ पर अपने बैंक को सेलेक्ट करेंगे, जिस बैंक से भी आप पेमेंट करना चाहते हैं। पे पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर अपना सिक्योरिटी पासवर्ड डाल देंगे, जो भी आपका जो है सिक्योरिटी पासवर्ड है। उसके बाद आप देखेंगे हमने यहाँ पर दोस्तों पेमेंट कर दी। ये पेमेंट करनी बहुत ज़रूरी है अगर आपको यहाँ पर लोन लेना है तो, ठीक है। अभी देखिए यहाँ पर वेटिंग फॉर पेमेंट कंफर्मेशन है, सक्सेसफुली ट्रांजैक्शन होने वाली है, हंड्रेड परसेंट हो जाती है। और यहाँ पर आप देखेंगे हो चुकी है, हमने पचास रुपये का इन्वेस्टमेंट कर दिया, ठीक है। अब देखो यहाँ पर जो है हमें बैक आ जाना है, बैक आ गए। अब मान लो आप सोच रहे होंगे कि भाई हमें लोन तो मिला नहीं है और इन्वेस्टमेंट हमने पहले ही कर दिया, तो दोस्तों आप चाहो तो यहाँ से दोस्तों जो आपने पचास रुपये इन्वेस्टमेंट किए हैं, यहाँ पर ऑप्शन देखने को मिलेगा सेल गोल्ड, इस पर आप क्लिक कर सकते हो और 48 घंटे के बाद इस पैसे को विड्रॉ भी कर सकते हो। पर मैं आपको ये कहूँगा ये डिजिटल गोल्ड है, डिजिटल गोल्ड में हमेशा आपके पैसों की जो है वैल्यू बढ़ती रहती है। तो जब तक आपको लोन नहीं मिल जाता है तब तक आप यहाँ पर इन्वेस्टमेंट करके रखें, एक अच्छे निवेशक बने और उसके बाद दोस्तों लोन के लिए अप्लाई करें। अब यहाँ पर आपको आना है, आने के बाद दोस्तों आपके सामने ये वाला इंटरफेस आएगा। अब यहाँ पर दोस्तों आपको कैश लोन पर क्लिक करना है, आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आता है। और इंटरफेस आने के बाद दोस्तों अब जो है आपके सामने जो भी ऑफर होगा वो ऑफर आपको देखने को मिल जाएगा, ठीक है। तो क्या ऑफर है वो अभी हम यहाँ पर देखने वाले हैं। जैसे ही आपके सामने दोस्तों ये ऐप इंस्टॉल होता है, आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आता है। यहाँ पर आप देखेंगे दोस्तों हमें यहाँ पर पूरे बाईस हज़ार रुपये का ऑफर मिला है। ऑफर में आप देखेंगे बताया गया है कि जो प्रोसेसिंग फीस है दोस्तों वो जीरो परसेंट है और जो फोर क्लोजर चार्ज है वो भी जीरो है, ठीक है। मतलब हमें एक्स्ट्रा कोई भी चार्ज नहीं देना है और यहाँ पर हम कम से कम दस हज़ार रुपये और मैक्सिमम बाईस हज़ार रुपये तक का instant loan ले सकते हैं। और यहाँ पर आप देखेंगे दोस्तों बताया गया है कि अगर हम सात महीने के लिए ले रहे हैं तो साढ़े तीन हज़ार रुपये की ई एम आई देनी पड़ेगी और अगर हम नौ महीने के लिए ले रहे हैं तो अट्ठाईस सौ रुपये की ई एम आई लेनी पड़ेगी। ये ऑप्शन आपको देखने को मिल जाते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा वेरीफाई बैंक। तो यहाँ पर हम वेरीफाई बैंक पर क्लिक करेंगे और जैसे ही वेरीफाई बैंक पर क्लिक करते हैं हम एक स्टेप आगे पहुंच जाएंगे। उसके बाद दोस्तों आप देखेंगे हमारे सामने ये वाला पेज आता है। यहाँ पर है कि कैश लोन जो हमें मिल रहा है, बैंक की डिटेल हमें प्रोवाइड करानी है, जिसमें बताया गया है कि अभी हम यहाँ पर बाईस हज़ार रुपये ले रहे हैं और ये ऑफर के तहत हमें मिल रहा है। तो हमें क्या करना है दोस्तों, यहाँ पर हमें अपनी जो बैंक है उस बैंक का नाम डालना है और सर्च पर क्लिक करना है। उसके बाद बैंक को सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको अपना आईएफएससी कोड डाल देना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर आप देखेंगे आपकी डिटेल आ जाएगी, व्यू डिटेल देख पर क्लिक करके आप डिटेल देख सकते हैं।
उसके बाद आपको यहाँ पर नेक्स्ट पर क्लिक करना है। नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपका जो भी यहाँ पर बैंक अकाउंट आपने दिया है उसमें एक रुपये की ट्रांजैक्शन की जाएगी, एक रुपया भेजा जाएगा। और एक रुपया भेजने के बाद दोस्तों ये चेक किया जाएगा कि आपने जो बैंक की डिटेल दी है वो सही है या गलत है। अगर सही डिटेल होगी, एक रुपया क्रेडिट हो जाएगा, तो बाकी का जो प्रोसेस है वो आपको कुछ इस तरीके से देखने को मिल जाएगा। अब यहाँ पर क्या है दोस्तों, आप देखेंगे बताया गया है कि अगर आप यहाँ पर बाईस हज़ार रुपये का लोन लेना चाहते हैं तो सबसे पहले आपको जो के वाई सी है उसको कंप्लीट करना पड़ेगा। उसमें आपको एक सेल्फी देनी है जहां पर दोस्तों आपके सर पर कोई भी टोपी नहीं होनी चाहिए और आपके चेहरे पर कोई भी जो है चश्मा नहीं होना चाहिए, ऑलरेडी मेंशन है। उसके बाद वाला जो स्टेप है दोस्तों, यहाँ पर हमारा जो एड्रेस है उसका वेरिफिकेशन होगा। तो जो आपको पहला वाला देखने को मिल रहा है दोस्तों, यहाँ पर आपको सेल्फी पर क्लिक करना है। अभी आप देखेंगे दोस्तों यहाँ पर हमने एक सेल्फी प्रोवाइड करा दी है, बैंक वेरीफाई आधार नंबर जो है वो भी वेरीफाई हो चुका है। अब उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा वीडियो, वीडियो वेरिफिकेशन, यहाँ पर आप नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। उसके बाद आप देखेंगे दोस्तों यहाँ पर बताया गया है कि पैन वेरिफिकेशन होने वाला है आपका, वेरीफाई वाया डिजिटल लॉकर के माध्यम से। तो हमें जो है यहाँ पर डिजिटल लॉकर के माध्यम से दोस्तों अपना जो पैन, जो हमारा पैन नंबर है उसको वेरीफाई करना है। अभी यहाँ पर कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे। उसके बाद दोस्तों आपको ये वाला इंटरफेस देखने को मिलेगा। यहाँ पर आपको एक टिक लगाना है, ऑथेंटिकेट आधार पर क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आएगा। यहाँ पर आपको अपना आधार नंबर देना है। यहाँ पर आपको एक कैप्चा देखने को मिलेगा, इस कैप्चा को आपको यहाँ पर डाल देना है। उसके बाद आप नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। उसके बाद दोस्तों आपके आधार से रजिस्टर्ड, आपके आधार कार्ड से रजिस्टर्ड जो भी आपका मोबाइल नंबर होगा उस पर एक ओटीपी आएगा। ओटीपी को यहाँ पर डालेंगे और कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा you are already registered with digital locker. अब क्या है कि जो आपका डिजिटल लॉकर है उसका भी आपका छः नंबर का एक सिक्योरिटी पासवर्ड होगा, उस पासवर्ड को यहाँ पर डाल देना है। कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे। उसके बाद दोस्तों आप यहाँ पर देखेंगे हमारा जो आधार वेरिफिकेशन है वो कंप्लीट हो चुका है। You are provide, you are considered share Aadhaar card. उसके बाद दोस्तों आपको अलाउ पर क्लिक करना है। अलाउ पर क्लिक करने के बाद आप देखेंगे आपके सामने ये वाला मैसेज आएगा, digital locker request done, digital request done, यानी कि हमारा जो वेरिफिकेशन है वो यहाँ पर सक्सेस हो चुका है। उसके बाद दोस्तों आप देखेंगे आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आएगा। यहाँ पर है कि अलाउ ऐप परमिशन, आप यहाँ पर ऐप को परमिशन देंगे, आपकी माइक्रोफोन की, कैमरे की और लोकेशन की परमिशन मांग रहे हैं। यहाँ पर आपको अलाउ पर क्लिक करना है। navi app की तरफ से एक कर्मचारी आपके सामने आएगा और आपसे यहाँ पर वीडियो वेरिफिकेशन करेगा, ठीक है। आपसे आपकी इनकम के बारे में पूछेगा, नाम पता, पैन कार्ड वगैरह पूछेगा, यही जानकारी पूछनी है जो बेसिक है। और उसके बाद आपकी जो वीडियो केवाईसी है दोस्तों वो कंप्लीट हो जाएगी। कंप्लीट होने के बाद यहाँ पर आप देखेंगे हमें जो लिखा हुआ है वीडियो केवाईसी कंप्लीट, ठीक है। उसके बाद दोस्तों आप एक स्टेप और आगे बढ़ जाएंगे। अब यहाँ पर आपके सामने उसके बाद कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आता है। यहाँ पर है कि योर एड्रेस। अब यहाँ पर क्या है दोस्तों, हमें अपने घर का एड्रेस देना है और वही एड्रेस देना है जो हमारे पैन कार्ड, जो हमारे आधार कार्ड में है। तो एड्रेस को यहाँ पर डाल देंगे। आप अपने हिसाब से पिन कोड, सिटी वगैरह सब कुछ डालने के बाद यहाँ पर नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। उसके बाद आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आएगा। यहाँ पर आप देखेंगे कि fetching from your record, record के हिसाब से आपको डिटेल देखने को मिल जाएगी। आप नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। उसके बाद आप यहाँ पर देखेंगे केवाईसी कंप्लीट हो चुकी है। उसके बाद दोस्तों आगे बढ़ जाना है।
उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है कि one step away select EMI date. अब दोस्तों यहाँ पर जो भी आपको लोन मिलेगा उसकी एक ईएमआई जाएगी, तो आप अपने हिसाब से किस तारीख को आपके पास पैसा रहता है वो तारीख यहाँ पर आप सेलेक्ट कर लेंगे और गेट लोन पर क्लिक करेंगे, क्योंकि उस जो भी तारीख आप सेलेक्ट करेंगे उस तारीख में आपके बैंक अकाउंट से यहाँ पर जो है आपकी इंस्टॉलमेंट काटी जाएगी। उसके बाद दोस्तों आप देखेंगे आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आएगा। आपको बताया गया है कि बाईस हज़ार रुपये का आप लोन ले रहे हैं, ईएमआई आपकी दो हज़ार आठ सौ रुपये पड़ रही है, टेन्योर यहाँ पर नौ महीने का है और जो ब्याज है दोस्तों वो two point four percent per month है। यहाँ पर आप देखेंगे जो कि साल का निकल कर आता है थर्टी टू परसेंट। यहाँ पर आप गेट कैश पर क्लिक करेंगे। अभी आप देखेंगे आपके सामने है प्लीज वेट सेंडिंग बाईस हज़ार रुपये योर बैंक अकाउंट। थोड़ी सी प्रोसेसिंग होती है और प्रोसेस होने के दस पंद्रह मिनट के बाद दोस्तों आपके पास बैंक से एसएमएस आता है। यहाँ पर आप देख सकते हो बाईस हज़ार रुपये का जो है एसएमएस आ चुका है, ये पैसे हमारे बैंक अकाउंट में ट्रांसफर हो चुके हैं। तो दोस्तों इस तरीके से आप यहाँ पर आकर इंस्टेंटली लोन ले सकते हैं और उस लोन की पेमेंट को, उस लोन की अमाउंट को आप अपने बैंक अकाउंट में ईजिली ट्रांसफर करा सकते हैं। वीडियो पसंद आई हो वीडियो को लाइक करें एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। साथ ही साथ इस ऐप का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन और कमेंट्स बॉक्स में मिल जाएगा। यहाँ पर आप लोन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। धन्यवाद।